नमस्कार, आप देख रहे हैं मनी गुरु, मैं हूँ स्वाति रायना। जिंदगी की शाम जब ढलने लगती है तो सबसे बड़ी चिंता सताती है कि अब गुजारा कैसे चलेगा, पैसे कहाँ से आएँगे। भारत जैसे देश में रिटायरमेंट प्लानिंग को लोग शायद ज्यादा जरूरी नहीं मानते और यही वजह है कि सरकार ने बुढ़ापे में रेगुलर इनकम के लिए Annuity प्लान जैसे प्रोडक्ट्स बनाए हैं, जिसके जरिए रिटायरमेंट के बाद आपको किसी के आगे हाथ फैलाना ना पड़े। लोगों ने Annuity प्लान के बारे में सुना तो बहुत है, लेकिन उसे अपनाते नहीं हैं। वजह है इसे लेकर जागरूकता नहीं होना। तो मनी गुरु के इस खास शो में हम Annuity प्लान से जुड़ी हर वो बात आपको बताएँगे जिससे आपको जानना बेहद जरूरी है। और इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं फाइनेंशियल प्लानर दीपक योहानन। दीपक, आपका बहुत स्वागत है मनी गुरु में। आज Annuity प्लान्स के बारे में हम जानना चाहेंगे। इनफैक्ट सबसे पहले उन लोगों के लिए जो कि शायद ना समझ पाए, ये Annuity प्लान्स होते क्या हैं?
तो ये एक रिटायरमेंट प्लानिंग टूल है और आ, और ये मार्केट में बहुत ही कम ऑप्शंस रहते हैं। बेसिकली uh, जब आप रिटायरमेंट के पास पहुँचते हैं तब आपको रिस्क या आपको स्टेबिलिटी चाहिए। आपको हर महीने आपके इनकम काफी इनकम तो ऑलमोस्ट स्टॉप हो गया होता है और आपको एक रेगुलर इनकम की जरूरत पड़ती है। तो आप अगर रिटायरमेंट के वक्त अगर 60 साल के उम्र पे एक एक बल्क अमाउंट, एक मान लीजिए पाँच लाख रुपए अगर आप एक इंश्योरेंस कंपनी को दे, तो वो इंश्योरेंस कंपनी एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करती है और आपको गारंटी करती है कि आप जब तक जिंदा हो आपको ये एक रेगुलर इनकम आपको हर महीने मिलते जाएगा। तो इसका एडवांटेज यही है कि ये बहुत लॉन्ग टर्म investments करती हैं इंश्योरेंस कंपनीज और इसके कारण आपको ये गारंटीड रेट दे सकता है।
ऑलराइट, जब इसके इतने सारे बेनिफिट्स हैं दीपक, जैसा कि आपने बताया है कि रिटायरमेंट का एक अच्छा विकल्प है, इंश्योरेंस प्रोडक्ट ये होता है जिसमें एक मुश्त या रेगुलर किश्तों में रकम बीमा कंपनी को दी जाती है और रिटायरमेंट के बाद जीवन भर रेगुलर इनकम का ये बहुत अच्छा वेन्यू है, एवेन्यू है। तो इसको लेकर जागरूकता की कमी है या फिर लोग इसके बारे में जानते ही नहीं हैं, या जैसा कि आपने कहा कि बहुत कम प्रोडक्ट्स अवेलेबल है मार्केट में, इसलिए शायद लोग इसे नहीं अप, नहीं अपनाते हैं। फिगर्स और फैक्ट्स क्या कहते हैं?
सो, थोड़ा एक प्रॉब्लम यह भी है कि अवेयरनेस कम है और इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स भी कम थे। इंश्योरेंस कंपनीज भी एन्युटीज प्रोडक्ट्स को ज़्यादा पुश नहीं करते थे क्योंकि उनके पास भी India में एक प्रॉब्लम है कि इतने लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स है नहीं, और जब इंश्योरेंस कंपनीज के पास लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स नहीं है तो वो ज़्यादा रेट गारंटी नहीं कर सकते थे। तो ये एक प्रॉब्लम है अभी भी India में, इसीलिए आप इंश्योरेंस कंपनीज को भी आप अगर देखोगे तो वो ये ज़्यादा पुश नहीं करते क्योंकि ये उनके लिए ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं हो सकता है और काफ़ी रिस्की भी हो सकता है। और एक दूसरा कारण ये भी है कि आ, हम एक India एक फेज से गुजर रहा है जहां पंद्रह बीस साल पहले इनकम स्टैंडर्ड एवरेज इनकम काफ़ी लो हुआ करता था और फिर जब रिफॉर्म्स हुआ और अभी के इनकम है जो काफ़ी इंक्रीज हो चुका है, मगर जॉब स्टेबिलिटी एक्सेट्रा काफ़ी कम हो चुका है। तो अब वो फेस आएगा जब काफ़ी लोग जो ये इनकम को अच्छी तरह से राइड कर चुके हैं, जो India में वेव आया था, वो रिटायरमेंट की तरफ जाएँगे और तब एनुइटी प्रोडक्ट्स में काफ़ी फोकस होगा। तो मेरे हिसाब से अगले पाँच दस सालों में आपको इसके बारे में बहुत ज़्यादा सुनाई देगा।
सो, पाँच से दस साल ये एक होराइजन है जब शायद इसमें और ज़्यादा पॉपुलैरिटी बढ़ेगी और हमारा डिस्कस करने का मकसद यही है कि आप Annuity plans को अपना सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। इनफैक्ट रिटायरमेंट गोल हम सेट करते हैं जब हमें अपनी पहली सैलरी मिलती है। इंश्योरेंस uh, सबसे पहला कदम होता है किसी भी पोर्टफोलियो प्लानिंग का। और जब Annuity की बात होती है, इसकी शुरुआत इस एक पूरे पोर्टफोलियो प्लानिंग में या एक पर्सनल फाइनेंसिंग में एक किसी किसी भी शख्स को कब से शुरू कर देनी चाहिए?
In fact retirement planning India में शायद सबसे कम किया जाता है, आ, क्योंकि हम काफ़ी स्ट्रॉन्ग नेट फैमिली सिस्टम हुआ करता था। पहले की बात कर रहा हूं मैं, जो 10-15 साल पहले की बात है। अब वो धीरे धीरे डिसइंटीग्रेट कर रहा है। तो मेरे हिसाब से आप एक छोटा सा रकम जो फर्स्ट सैलरी से, वो पाँच सौ रुपये भी हो सकता है, हज़ार रुपये भी हो सकता है, आप रेगुलरली एक एसआईपी या एवरी मंथली मोड में कोई भी एक इन्वेस्टमेंट आप करते जाए अपने पूरे वर्किंग लाइफ में, तो आपको अगर 30 साल या 35 साल का अगर आप regular even if it is a small amount, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। और तब जब आप रिटायरमेंट को हिट करेंगे तो आप वो एक लमसम अमाउंट को लेकर आप थोड़ा अपना कुछ हो सकता है कि प्लान है, मतलब घर खरीदना हो, और एक थोड़ा आप एक किटी Annuity में भी डाल दें जिससे आपको एक रेगुलर इनकम, और तब आप नहीं चाहेंगे कि अग्रेसिव investments करें क्योंकि आपका एज ऑलमोस्ट 60-65 हो चुका है, तब आपको एक स्टेडी इनकम की जरूरत है। तो वैसे आप देखें कि working lifestyle, working life time में अपना कॉर्पस बिल्ड करें और जैसे रिटायरमेंट के पास पहुंचे एक Annuity प्लान लें।
ऑल राइट, तो रिटायरमेंट के पास पहुंच के Annuity प्लान लेना डेफिनेटली एक काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है और आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा आने वाले टाइम में। लेकिन now coming to annuity plan, सब लोग ये जानना चाहेंगे कि फाइन, अब हमने सोच लिया है कि हम Annuity प्लान में निवेश करेंगे, तो कितने ऑप्शंस लोगों के लिए Annuity प्लान्स में मौजूद है जहां पर वो निवेश कर सकते हैं और कैसे बेनिफिट्स उन्हें मिलेंगे Annuity प्लान्स में निवेश करने के?
तो आज almost six to seven options हैं मार्केट में जिसमें आप डिफरेंट कॉम्बिनेशंस हैं जिसमें आप एनुइटी ले सकते हैं। पहला ये होता है कि आप एक लमसम अमाउंट, मान लीजिए आप एक लाख रुपए इंश्योरेंस कंपनी को देते हैं और इंश्योरेंस कंपनी आपको बोलते हैं कि आपको नौ हजार या लगभग नब्बे हजार आपको आ, साल में आपको दे देंगे। तो उसके हिसाब से अराउंड नाइन परसेंट का रेट है, तो वो आपको हर साल, तो महीने का है तो आप मान लीजिए उसको बारह से डिवाइड कर दीजिए और वो रेगुलर इनकम आपको मिलते जाएगा जब तक आप अलाइव हो। तो हो सकता है फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट्स काफी डिप हो जाए और आपको इतना मिले, बट क्योंकि आपने एनुइटी लिया है आपको वो रेगुलर इनकम मिलते जाएगा। फिर दूसरे ऑप्शंस ये हैं कि कुछ लोग ये चाहते हैं कि ये जो लमसम इन्वेस्ट किया है वो वापस आ जाए या मेरे नॉमिनी को चले जाए। तो मान लीजिए आपने एक लाख रुपए डाला है तो आप जब तक जिंदा हो आपको एक रेगुलर इनकम मिलेगा, मगर जब आपका डेथ हो जाता है आपके नॉमिनी को ये वन लाख रुपीस वापस दिया जाता है। फिर तीसरा वेरिएंट ये है कि नॉमिनी को वापस नहीं मिलता है मगर नॉमिनी स्पाउस को एनुइटी मिलना शुरू हो जाता है, ताकि स्पाउस भी जब तक जिंदा है उनको भी एक रेगुलर इनकम मिलता जाता है। और इसके सिवा आप 10 साल के लिए ले सकते हो, 15 साल के लिए ले सकते हो। आपको लाइफ टाइम अगर नहीं चाहिए तो आप 10-15 साल के लिए ले सकते हो। फिर आप बोल सकते हो कि मुझे एक पीरियड तक फिक्स्ड अमाउंट चाहिए, उसके बाद मुझे वेरिएबल भी चलेगा। तो ऐसे सात, आई थिंक सात कॉम्बिनेशंस हैं जिसके आप, जो आप ले सकते हैं। मेरे हिसाब से बेस्ट वही ऑप्शन है जिसमें आप एक लमसम दें और जब तक जिंदा हो आपको एक इनकम मिलता जाए। इफ स्पाउस को अगर इंक्लूड करना चाहे वो भी ऑप्शन आप देख सकते हैं। तो इसमें थोड़ा ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, मगर फिर भी आप थोड़ा रीड अप कर लीजिए।
तो काफी
एक शो में ऐसे ही सारा एक, एक क्वेश्चन में इसको संभालना थोड़ा मुश्किल है।
इनफैक्ट इस, इसी के तहत हम एनपीएस स्कीम के बारे में भी जानना चाहेंगे जिसको आ, काफ़ी पॉपुलर बनाने की बात की गई, आ, क्योंकि डेफिनेटली सरकार ने भी काफ़ी ज़्यादा इसमें ऐलान हाल ही में किए थे। तो आखिरकार एनपीएस में अगर निवेश किया जाता है इसके तहत, तो क्या ऐसी खास चीज़ें हैं, क्या ऐसे खास बेनिफिट्स हैं जो लोगों को मिलेंगे एनपीएस में ही इन्वेस्ट करने के?
तो एनपीएस भी एक मोड ऑफ अक्यूमुलेशन है, uh, उनको नेशनल पेंशन स्कीम जो कहा जाता है, कि अब आप अगर चाहें तो अपना इनकम में से एक छोटा सा अमाउंट आप एनपीएस में डाल सकते हैं। बहुत ही लो चार्जेस हैं even compare to mutual funds, तो आपको काफी स्कोप ऑफ ग्रोथ है। आप डिसाइड कर सकते हैं आपको किस तरह के फंड्स में पैसे डालने हैं। अग्रेसिव में डालने हैं तो अग्रेसिव में डाल सकते हैं, और अगर डेट फंड्स में डालने हैं उसमें भी डाल सकते हैं। तो अपने पूरे वर्किंग लाइफ में आप एनपीएस के थ्रू अपना कॉर्पस बिल्ड करते जाए और कोई प्रोफेशनल फंड मैनेजर्स ही इसको मैनेज करते हैं। और जब रिटायरमेंट हो जाए तब आपको ये एनपीएस से जो पैसे आते हैं आपको एक एनुइटी खरीदने की एक मौका मिल जाएगा। That is how pension NPS works.
Right, और एनपीएस के जरिए इकट्ठा की गई 40% रकम एनुइटी में जाती है and that is taxable. Deepak.
हाँ, तो एनुइटीज का जो आप रकम देते हो वो टैक्सेबल नहीं है, वो टैक्स फ्री है, मगर जो आपको इनकम रेगुलरली मिलता है वो टैक्सेबल है। तो ये जरा ध्यान में रखिएगा। काफी जगह आपको और काफी लोग आपको बताएँगे कि एनुइटीज टैक्स फ्री है, मगर नो, एनुइटीज में जो आपको इनकम मिलता है वो टैक्सेबल है। और आपने जैसे कहा कि एनपीएस में अगर आप एंटर किए हो तो जब रिटायरमेंट होता है तो आपको 40% कंपल्सरीली एक एनुइटी परचेस करने के लिए रखना पड़ेगा। 40 से ज्यादा भी हो सकता है। ये गवर्नमेंट आपको फोर्स करना चाहती है कि अपना रिटायरमेंट में खुद प्लान करें और एक इनकम ले और दूसरे पर रिलायंट ना हो, इसीलिए ये 40% का कैप रखा गया है।
राइट, ये 40% का इनफैक्ट कोई सर्विस टैक्स भी है जो इसमें वेव ऑफ किया है स्पेशली एनपीएस के लिए। दीपक, ये आपसे जानना चाहेंगे, जैसे आप परचेज करते हैं एनपीएस के थ्रू कोई एनुइटी और ये बाकी जो सर्विस प्रोवाइडर्स है उसमें ये विकल्प मौजूद नहीं है, so just to make NPS more popular.
अब स्वाति, अनफॉर्चुनेटली इस टैक्सेशन में मुझे I am not very confident, तो मैं उस पर कमेंट नहीं करूँगा अभी।
All right, in fact कई एक्सपर्ट्स ये भी कहते हैं, आपकी इनफैक्ट मैं इस पर राय लेना चाहूँगी कि एनुइटी बेस्ट ऑप्शन नहीं है, क्योंकि वो uh, uh, जो आपने uh, इस कुछ टैक्स के प्रावधान इसमें बोले कि कहाँ पर टैक्स लगता है कहाँ पर नहीं लगता है, और जो रेट्स ऑफर्ड है वो भी लो है। क्या एक ये वजह है कि एनुइटी नहीं लेने के लिए एक्सपर्ट्स कहते हैं कि बहुत बेटर ऑप्शन नहीं है ये?
तो मेरे हिसाब से आप सिर्फ टैक्सेशन ना देखें, क्योंकि आप जब अगर आपका रिटायरमेंट टाइम है तो आपके पास और कोई खास इनकम है नहीं, तो आप ऐसे भी टैक्स स्लैब्स में टैक्स स्लैब से ज़्यादा इंपैक्ट होगे नहीं। आप अगर नो, आपको मान लीजिए पचास हज़ार आता हो तो आप बेयरली टैक्सेबल इनकम में आते हो। तो और द बिगेस्ट एडवांटेज जो है एनुइटी में ये है कि वो रेट फिक्स हो जाता है जब आप लेते हो। आज के दिन बताना बहुत मुश्किल है कि अगले साल या दो साल बाद क्या इंटरेस्ट रेट रहेगा, कंट्री में क्या इंटरेस्ट रेट्स रहेंगे। और आप जब रिटायर्ड हो तो आप नहीं चाहोगे कि आपको एफडी में जो पैसे पड़े हो बहुत ही कम इंटरेस्ट मिल रहा हो, और ये हो सकता है कि पांच साल तक ये रेट काफी कम हो। आज शायद अच्छा लग रहा हो मगर कोई गारंटी नहीं है कि दस साल पंद्रह साल बाद ये रेट्स किस तरह रहेंगे। तो अगर कम हो गया तो आप एक बहुत बड़ा रिस्क लेते हो। और आज के दिन एक ही इंस्ट्रूमेंट है जो उसको सेव करती है और प्रोटेक्ट करती है, वो एनुइटीज ही है, जो आप आज ही लेके बुक कर सकते हैं कि रेस्ट ऑफ माय लाइफ में यही इंटरेस्ट रेट आपको मिलेगा।
ऑल राइट, तो ऐसे कौन से प्रोवाइडर्स हैं जहां से Annuity plans लिए जा सकते हैं और क्या Annuity प्लान लेते टाइम भी एक प्रॉपर एनालिसिस या फिर कह सकते हैं कि कंपैरिजन किया जा सकता है? उसके क्या पैरामीटर्स होते हैं कि अगर किसी को Annuity प्लान लेना है तो कौन सा सर्विस प्रोवाइडर है वो बेस्ट Annuity प्लान देता है?
तो लगभग सात insurance companies, life insurance companies, almost सारे लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज आपको एनुइटीज देते हैं। आप उनके साइट पे जाके चेक कर सकते हैं कि क्या रेट्स देते हैं। अगर आप एनपीएस के थ्रू ले रहे हैं तो सिर्फ list of seven life insurance companies हैं जिनको ऑथराइज किया गया है एनपीएस के थ्रू एनुइटीज प्रोवाइड करने के लिए। अदरवाइज तो ऑलमोस्ट सारे लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज आपको एनुइटीज प्रोवाइड करते हैं। इनफैक्ट अगर आप आज के दिन एक पेंशन प्लान खरीदते हो लाइफ इंश्योरेंस कंपनी से, तो ये जरूरी हो जाता है कि जब आप वेस्टिंग पीरियड में पहुंचे तब आप उसी इंश्योरेंस कंपनी से ही एक Annuity प्लान लें। तो सारे लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज के पास एनुइटीज प्लान है, एक दो को छोड़ के जिसके पास पेंशन प्लान ही नहीं है।
ऑलराइट, और Annuity प्लान लेने के लिए जैसे आपने बोला कि सारे इंश्योरेंस कंपनी के पास है, कोई एक चार्ज लगता है, सर्विस चार्ज लगता है जिसको उस टाइम पे देने की जरूरत होती है?
नहीं, कुछ चार्ज इसमें नहीं है, काफी स्ट्रेट थ्रू प्लान है। आप एक लमसम अमाउंट दें और आ, आपके एज के अनुसार और किस ऑप्शन को आप सेलेक्ट करते हो उसके हिसाब से वो तभी बता देंगे कि आपको महीने में कितना पैसा मिलेगा। तो वो आप कॉन्फिडेंटली समझ सकते हो कि रेस्ट ऑफ योर लाइफ में वो पैसा आपको मिलते जाएगा। थोड़ा आप कंसिडर करें कि इन्फ्लेशन भी हो सकता है, क्योंकि आप 60 के बाद 75 तक भी रह सकते हो, 80 85 भी एज आपका हो सकता है। तो थोड़ा वो कंसिडर करें और वो लमसम जो डाल रहे हैं वो शायद थोड़ा आप ज्यादा डालें तो बेटर है।
ऑलराइट, इनफैक्ट दीपक, जिसमें कोई भी जैसे हम प्लान लेते हैं उसमें आपको नॉमिनी मेंशन करना पड़ता है, तो specially for Annuity plans nominees को लेकर इस पे क्या प्रोसीजर्स जो है वो मेंशन किए जाते हैं, क्या प्रावधान है नॉमिनीज के लिए?
तो सिमिलर जैसे आप कोई भी इंश्योरेंस प्लान लेते हो तो एक नॉमिनी आपको मेंशन करना पड़ता है। वो इसलिए है कि अगर कोई बेनिफिट्स आपको आपके मरने के बाद अगर किसी को बेनिफिट्स मिलना है तो वो नॉमिनी को आप ही बता सकते हो कि किसको जाना है, और आप पहले से ये डिक्लेयर करके रखें। आप एक से ज़्यादा नॉमिनीज भी रख सकते हैं। तो आप जब Annuity खरीदने जा रहे हो तो वो आपसे पूछेंगे कि आपका नॉमिनी कौन है और आप उनका डिटेल्स करेक्टली दें ताकि उसके बाद उनको दिक्कत ना हो। और काफ़ी ऑप्शंस हैं एनुइटीज में जिसमें नॉमिनी को भी बेनिफिट मिल सकता है, तो मैं अपना नॉमिनी के इंफॉर्मेशन करेक्टली भरें फॉर्म में।
तो बेसिकली नॉमिनी कोई भी हो सकता है दीपक?
आ, नहीं, यूजुअली स्पाउस ही है, मगर रखने को आप किसी को भी नॉमिनी रख सकते हैं, मगर एनुइटी के कुछ ऑप्शंस हैं जिसमें आप स्पाउस को ही अटैच कर सकते हैं। जैसे आप एक सेवेंथ ऑप्शन है जो एनुइटीज में है, वो है कि आपको और आपके मरने के बाद स्पाउस को ये बेनिफिट मिलता है, तो वो स्पाउस के बदले में कोई और नहीं हो सकता है, स्पाउस को ही होना है, ब्रदर या सिस्टर भी नहीं हो सकता है, तो वो स्पाउस होना बहुत जरूरी है।
ऑलराइट, क्योंकि होता तो ये पेंशन ही है, इसलिए स्पाउस ही इसका नॉमिनी हो सकता है।